हेलो बच्चों, बेटा लास्ट वीडियो में हमने रिलेटिव वेलोसिटी के सारे कॉन्सेप्ट क्लियर कर लिए थे और हमने रिवर बोट प्रॉब्लम कर ली थी बेटा। आज हम उन्हीं टॉपिक के कुछ न्यूमेरिकल डिस्कस कर रहे हैं और कुछ आपके लिए होमवर्क भी है, ठीक है। तो ये फर्स्ट टू क्वेश्चन आपके टास्क है, ये आपको करने हैं। मैं एक बार स्टेटमेंट समझा देती हूँ दोनों आपको। फर्स्ट में कहता है a particle P is moving along a straight line with a velocity of three metre per second. एक पार्टिकल है पी बेटा, आप अपनी मर्जी से कहीं भी मान लेना कि इस डायरेक्शन में जा रहा है। जैसे आप ऐसे मान सकते हैं कि आपका पार्टिकल ये, ये पी पार्टिकल है तो ये इस डायरेक्शन में जा रहा है, ठीक है। फॉर एग्जांपल दिखाने के लिए मैं आपको रिप्रेजेंट कर रही हूँ। अब इसके रिस्पेक्ट में क्या कहता है कि इसकी स्पीड गिवन है। फिर कहता है दूसरा पार्टिकल क्यू जिसकी वेलोसिटी फोर मीटर पर सेकंड है और वो इसके साथ थर्टी डिग्री एंगल पर मूव कर रहा है। तो पी पार्टिकल अगर आपका ऐसे है बेटा तो क्यू पार्टिकल आपका थर्टी डिग्री एंगल पे, ये थीटा आपका थर्टी डिग्री गिवन है और ये आपका क्यू पार्टिकल है, ठीक है। अब फाइंड आउट क्या करना है, find speed of Q relative to P, यानी क्यू की पी के रिस्पेक्ट में आपको वी क्यू पी निकालना है बेटा, ये फाइंड आउट करना है। तो इसको आप कैसे लिखोगे बच्चों, V Q minus V P, ये रिलेटिव वेलोसिटी है। तो सबसे पहले फर्स्ट ऑफ ऑल आपको यहाँ पर दो वेक्टर का एडिशन फाइंड आउट करना है बस, और कुछ नहीं, जिसमें एक वेक्टर नेगेटिव है और दूसरा वेक्टर पॉजिटिव है। तो बस आपको पी को नेगेटिव बनाना है, ये आपका काम है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या है देखिए, to a driver going east in a car, एक ड्राइवर है जो कार में जा रहा है बेटा ईस्ट डायरेक्शन में with velocity forty kilometre per hour. फिर कहता है ईस्ट, आप डायरेक्शन तो बना ही लेंगे, तो ये ईस्ट वेस्ट है आपकी, तो इधर आपका ड्राइवर जा रहा है कार लेके। फिर कहता है कि a bus appear to move towards north with a velocity of this, और इस, ये ध्यान से पढ़ना है यहाँ से, टू का मतलब है कि जो वो बस है वो बस इस ईस्ट डायरेक्शन में कार में जाते हुए आदमी के लिए वो जो बस है वो नॉर्थ में जाती हुई लग रही है, इस आदमी को लग रही है, यानी कि ये बस की आपको वेलोसिटी नहीं दी गई है, ये बस की रिलेटिव वेलोसिटी दी गई है मैन के रिस्पेक्ट में। क्या दिया गया है बेटा यहाँ पे V B with respect to man दिया गया है आपको, तो ये गिवन है आपको, ठीक है, और वो नॉर्थ डायरेक्शन की तरफ। तो आप अंडरलाइन कर लेना जो जो आपको टर्म्स इसमें इंपॉर्टेंट लगती है नॉर्थ की तरफ इतनी स्पीड से। तो कहता है what is the actual velocity and direction of motion of bus, तो बस की एक्चुअल वेलोसिटी और डायरेक्शन आपको बतानी है, ठीक है। ऐसा ही एक न्यूमेरिकल मैं डिस्कस कर रही हूँ इसी में, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का जो हमारा फर्स्ट न्यूमेरिकल है वो ये है, A boat is moving with a velocity three i cap plus four j cap with respect to ground. एक बोट है ग्राउंड के रिस्पेक्ट में उसकी ये वेलोसिटी है। फिर कहता है the water in the river is moving with, और जो बोट जिस पानी में चल रही है वो पानी चल रहा है एक velocity minus three i cap minus four j cap से विद रिस्पेक्ट टू ग्राउंड, दोनों ग्राउंड के रिस्पेक्ट में गिवन है। पूछता है what is the relative velocity of boat with respect to river, और वो बोट की रिवर के रिस्पेक्ट में पूछना चाह रहा है। तो बेटा जो आपको गिवन है पहले आप वो लिख लीजिए। तो सबसे पहले बोट की वेलोसिटी गिवन है, हमने वो लिखी। फिर रिवर की वेलोसिटी गिवन है वाटर की, वो लिख ली हमने। उसके बाद हमें बोट की फाइंड आउट करनी है वाटर के रिस्पेक्ट में, तो हमने लिखा वी बी माइनस वी यानी वेलोसिटी ऑफ वाटर। अब दोनों वेक्टर फॉर्म में, अगर वेक्टर फॉर्म गिवन है तो आप as it is vector form में पुट कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। और यहाँ पर अगर वेक्टर फॉर्म में नहीं होता, कोई एंगल देता या मैग्नीट्यूड की टर्म में देता, तब हम जाके डायग्राम के फॉर्म में बना के फिर फाइंड आउट करते हैं, ठीक है। तो दोनों वेक्टर गिवन है, दोनों की वैल्यू पुट की, आई आई वाले एक साथ कर लिए, जे जे वाले एक साथ कर लिए, तो ये आपकी वेलोसिटी आ जाती है यहाँ पे बोट की विद रिस्पेक्ट टू वाटर, और वो आ गई six i cap plus eight j cap. अगर इसका मैग्नीट्यूड पूछता है बेटा तो मैग्नीट्यूड निकालना भी सिंपल है, दोनों कंपोनेंट का जो कोफिशिएंट है उसको स्क्वायर करके ऐड कर देना है आपको। तो सिक्स का स्क्वायर थर्टी सिक्स, एट का स्क्वायर सिक्सटी फोर, ये हंड्रेड, हंड्रेड का जो अंडर रूट आएगा वो टेन आएगा। और यूनिट गिवन नहीं है बच्चों यहाँ पर, अगर मीटर पर सेकंड या किलोमीटर पर आवर लिखा होता तो वही यूनिट हम यहाँ लिख लेते, तो हमने यहाँ टेन यूनिट यानी जो भी यूनिट होगी वो यूनिट यहाँ आ जाएगी, ठीक है बेटा। इस तरह से आप इसके न्यूमेरिकल कर सकते हैं। आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कहता है, इसमें दिया हुआ है आप हर न्यूमेरिकल को एटलीस्ट दो बार तो पढ़े और उसको समझे कि उसमें क्या गिवन है, ठीक है। तो देखिए कहता है टू, अब यहाँ फिर से टू आ गया, तो आपको हर वर्ड को ध्यान से पढ़ना है बेटा। टू ए पर्सन, एक आदमी के लिए मूविंग जो कि जा रहा है ईस्टवर्ड, ईस्ट डायरेक्शन में विद ए वेलोसिटी, उसकी वेलोसिटी दे दी, तो ये मेरी ईस्ट डायरेक्शन, ये इसके अपोजिट में वेस्ट, और यहाँ मैंने ओरिजिन मान लिया, तो ये पर्सन जा रहा है वीपी वेलोसिटी जो उसकी गिवन है 4.8 kilometre per hour. Rain appear, इसके लिए रेन अपीयर हो रही है टू फॉल वर्टिकली, मैंने इसको वर्टिकली ले लिया, downward with a speed of 6.4 kilometre per hour. तो ये रेन की दे रखी है मैं मैन के यानी पर्सन के रिस्पेक्ट में दे रखी है, रिलेटिव दे रखी है बेटा, तो वी आर पी दे रखा है आपको। Find actual speed and direction of rain, तो हमें रेन की एक्चुअल स्पीड और डायरेक्शन निकालनी है। तो मैंने ये वाला जो रिजल्टेंट ड्रॉ किया है ये पहले नहीं किया बेटा, सिर्फ मैंने ये दो, आप देख यहाँ पर देख लीजिएगा अच्छे से, ये आपकी ईस्ट डायरेक्शन है, ये इधर आपका वेस्ट होगा और इसको हमने वर्टिकल मान लिया, ये वर्टिकल, जैसे ये ईस्ट है तो ये वर्टिकल हो गया, ठीक है। तो यहाँ से ये ओरिजिन, तो इस डायरेक्शन में, इस डायरेक्शन में आपका जो पर्सन है वो वीपी से जा रहा है और इस पर चलते हुए पर्सन के लिए जो रेन है वो उसको दिखाई दे रही है ऐसे वर्टिकली डाउनवर्ड, तो वो रेन हो गई वी आर पी, ठीक है बेटा। अब हमें रेन की निकालनी है यानी वी आर निकालना है, तो कोई दिक्कत नहीं है बच्चों। सबसे पहले रिलेटिव को लिखना आपको आता है, रिलेटिव कैसे लिखा जाता है, V R P equal to V R minus V P, तो ये हो गई relative velocity of rain with respect to person. अब मुझे ये गिवन है, ये गिवन है, रेन की निकालनी है, तो वी आर को एक तरफ कर दिया और वी पी को दूसरी तरफ ले गए हम, तो वी आर पी प्लस में वी पी। अब यहाँ दो वेक्टर का जो सम है वो उसका रिजल्टेंट जो है वो रेन की वेलोसिटी होगी, ठीक है। तो हमें यही करना है। अब इन दोनों, ये दोनों वेक्टर मेरे पास है ऑलरेडी, ये भी पॉजिटिव ये भी पॉजिटिव, दोनों को ऐड करना है, ठीक है बेटा। तो इन दोनों को सिंपली इस तरह से हम ऐड कर देंगे पैरेललोग्राम बना के, तो जो भी आपका रिजल्टेंट आएगा वो वी आर होगा, रेन का होगा, यानी इस मैन की एक्चुअल डायरेक्शन ये है और रेन आपकी इस डायरेक्शन में एक्चुअली ऐसे रेन बारिश हो रही है, ठीक है। अब इसकी डायरेक्शन कहे आपसे, तो ये एंगल मैंने थीटा मान लिया, मान लीजिए मूविंग मैन के रिस्पेक्ट में, तो आप इसको भी थीटा मान सकते हो, किसी को भी मान लीजिए। तो यहाँ से इस थीटा को निकालना है हमें, तो इस ट्रायंगल से जितना ये है उतना ही ये है बेटा, तो इसको भी आप वी आर पी लिख सकते हो इन मैग्नीट्यूड। तो यहाँ से आप टेंजेंट थीटा की वैल्यू भी निकाल सकते हो। तो इस एंगल के रिस्पेक्ट में ये बेस हो गया, ये परपेंडिकुलर हो गया, तो परपेंडिकुलर हो गया वी आर पी और बेस हो गया वी पी, ठीक है। तो बेटा यहाँ से टेंजेंट थीटा इसकी डायरेक्शन देगा। तो देखिए सबसे पहले आपने ये दोनों वी आर निकाला, इन दोनों का इसका जो मैग्नीट्यूड निकालेंगे, क्या इसका रिजल्टेंट का मैग्नीट्यूड होगा, यानी इसका जो कोफिशिएंट है, यानी इसकी जो वैल्यू है मैग्नीट्यूड में उसका स्क्वायर प्लस दिस स्क्वायर, तो दोनों की वैल्यू को हमने स्क्वायर करके ऐड किया और ये हमारे पास आ जाता है एट किलोमीटर पर आवर। फिर टेंजेंट थीटा की बात की हमने, तो वी आर पी लिखा बेटा और वी पी से डिवाइड दोनों की वैल्यू पुट की और ये आपके पास आ जाता है फोर बाई थ्री। अब थीटा एंगल आ गया फिफ्टी थ्री डिग्री। तो आपको एक टेबल बनवाई हुई है मैंने जिसमें आपने सारे angle zero, thirty, forty five, sixty, ninety and thirty seven and fifty three की वैल्यूज लिखी हुई है और वहां पर आपने साइन और कोस की वैल्यू लिखी है, तो उसी में एक लाइन और बढ़ाकर आप टेन की भी वैल्यू लिख लेंगे। कैसे कह रही हूँ मैं, मैं इस तरह से कह रही हूँ बेटा, ये जैसे ये टेबल आप इस तरह से फिर से कंप्लीट कर लेना, आपने इतनी तो ऑलरेडी की हुई है, यहाँ पे थीटा की वैल्यू लिखी हुई है आपने zero degree, thirty degree, forty five degree, summer नहीं बेटा, दो मिनट रुक जाओ, sixty degree, ninety degree, ninety के बाद thirty seven degree and fifty three degree ऐसे। और फिर आपने साइन थीटा लिखा, फिर कोस थीटा लिखा और यहाँ पे आप टेन लिख लेना। तो ये दो तो आपकी कंप्लीट है। अब इसकी वैल्यू आपको पता है जीरो पे जीरो, थर्टी पे one by root three, forty five पे वन, सिक्सटी पे रूट थ्री और नाइन्टी पे हो जाएगा आपका इनफाइनाइट और थर्टी सेवन पे कितना आएगा, तो आपको पता है साइन थर्टी सेवन कितना होता है, three by five, three by five. तो साइन होता है थ्री बाई फाइव और ये होता है फोर बाई फाइव, ये हो गया फोर बाई फाइव, ये थ्री बाई फाइव, ठीक है बेटा। तो यहाँ से टेंजेंट थर्टी सेवन हो गया थ्री बाई फोर और ये हो गया फोर बाई थ्री। तो फिफ्टी थ्री डिग्री पे आपका जो एंगल, जो वैल्यू है वो फोर बाई थ्री। तो इस तरह से बेटा आप फाइंड आउट कर सकते हैं बच्चों, ओके। तो ये न्यूमेरिकल है, इनको आप जरूर प्रैक्टिस करें, जितना आप प्रैक्टिस करेंगे उतने ही कॉन्सेप्ट आपके क्लियर होंगे बेटा।